Hello friends, welcome back to my channel. मैं अपने चैनल HP EXAM CORNER पर आप सभी लोगों का स्वागत करती हूँ। I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपके एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशंस भी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, आज हम Medieval History की क्लास सेवेंथ करने वाले हैं। ओवरऑल हिस्ट्री की ये क्लास ट्वेंटी एट्थ रहने वाली है। इससे पहली जो क्लास हमने की थी उसमें हमने सैयद वंश और लोदी वंश के बारे में डिस्कस किया था। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं सल्तनत कालीन प्रशासन व्यवस्था कैसा हुआ करता था सल्तनत काल में, जो एडमिनिस्ट्रेटिव जो था व्यवस्था थी वो किस प्रकार की हुआ करती थी, उससे रिलेटेड भी क्वेश्चंस जो है एग्ज़ाम में पूछे गए हैं और आगे भी पूछे जा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसी को मद्देनज़र रखते हुए हम आज का जो टॉपिक है वो आपके लिए लेकर आए हैं। चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें फर्स्ट क्वेश्चन की, तो पहला प्रश्न है, सल्तनत काल में केंद्रीय प्रशासन का मुखिया कौन होता था, यानी कि who was the head of the central administration in the Sultanate period. तो फ्रेंड्स, सल्तनत काल में जो केंद्रीय प्रशासन का मुखिया होता था उसे क्या कहते थे? उसे सुल्तान कहा जाता था। क्या कहा जाता था फ्रेंड्स? सुल्तान कहा जाता था, जो सल्तनत काल में केंद्रीय प्रशासन का मुखिया होता था। याद रखना है, head of the central administration जो भी था उसे सुल्तान के नाम से संबोधित किया जाता था। याद रखना है सुल्तान। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। सल्तनत काल में किसके समय में अमीर प्रभावहीन हो गए थे? मीन्स सल्तनत काल में ऐसे कौन से शासक थे जिनके टाइम में जो है अमीरों का कोई भी वर्चस्व नहीं था, कोई इम्पोर्टेंस नहीं थी अमीरों की। In whose time the rich become ineffective during the Sultanate period. तो फ्रेंड्स, बलबन एवं अलाउद्दीन खिलजी का जब शासन काल था तो उनके टाइम पे जो है अमीर प्रभावहीन हो गए थे, उनकी इम्पोर्टेंस ख़त्म हो गई थी, उन्हें किसी प्रकार की भी इम्पोर्टेंस नहीं दी जाती थी बलबन और अलाउद्दीन खिलजी के शासन काल के दौरान। याद रखना है, इम्पोर्टेंट है। अगले क्वेश्चन की बात करें कि किसके समय में अमीर का प्रभाव ज़्यादा था? In whose time the influence of rich was more, यानी कि कौन से सल्तनत काल के शासक थे जिनके काल में जो है अमीरों को ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाती थी, इम्पोर्टेंस दी जाती थी अमीरों को ज़्यादा, तो वो था लोदी वंश। तो लोदी वंश के समय जो है अमीरों को काफ़ी जो है इम्पोर्टेंस दी जाती थी। याद रखना है, लोदी के टाइम पे अमीरों को जो है प्रभावशाली बनाया गया, लेकिन खिलजी और बलबन के टाइम पे अमीरों का कोई भी प्रभाव नहीं था। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करें, सल्तनत काल में मंत्री परिषद को क्या कहते थे? तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें सल्तनत काल की तो इसमें मंत्री परिषद को क्या कहते थे? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स ये, पिछले कई एग्जाम्स में ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसको आप एज इम्पॉर्टेंट जो है मार्क कर लीजिए। तो फ्रेंड्स सल्तनत काल में अगर हम मंत्री परिषद की बात करें तो उसे कहते थे मंजलिस ए खलवत। क्या कहा जाता था? तो फ्रेंड्स सल्तनत काल में मंत्री परिषद को मंजलिस ए खलवत कहा जाता था। What was the council of ministers called during the Sultanate period? तो फ्रेंड्स मंत्री परिषद को मंजलिस ए खलवत कहा जाता था। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करें, सल्तनत काल में मंत्री परिषद की बैठक कहाँ होती थी? तो फ्रेंड्स हमने मंत्री परिषद की तो बात कर ली कि उसे मंजलिस ए खलवत कहा जाता था। अब मंजलिस ए खलवत की जो बैठक है वो कहाँ होती थी, उसे क्या कहते थे? तो फ्रेंड्स मंजलिस ए खलवत कह लीजिए या मंत्री परिषद की बैठक कह लीजिए, वो होती थी मंजलिस ए खास में। Where was the meeting of the council of minister held during the Sultanate period? तो it was held in Majlis e Khas. तो मंजलिस ए खास में होती थी मंजलिस ए खलवत कह लीजिए या मंत्री परिषद की बैठक। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, सल्तनत काल में कोषा अध्यक्ष को क्या कहते थे? तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें सल्तनत पीरियड की तो उसमें ट्रेजरी ऑफिसर को क्या कहा जाता था? What was the treasury chairman called in Sultanate period? तो फ्रेंड्स जो ट्रेजरी ऑफिसर है यानी कि कोषा अध्यक्ष है उसे क्या कहा जाता था? उसे खजीन कहा जाता था। क्या कहा जाता था? खजीन कहा जाता था। याद रखना है, खजांची भी बोलते हैं ना हम, खजांची, तो उसी से याद रखना है। ट्रेजरी, ट्रेजरी में क्या होता है? पैसा होता है। कोषा अध्यक्ष यानी कि खजीन, ठीक है, खजीन कहते थे। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करें, सल्तनत काल में सैन्य विभाग के मुखिया को क्या कहते थे? तो फ्रेंड्स सल्तनत काल में जो सैन्य विभाग के मुखिया होते थे उसे कहते थे आरिज ए मुमालिक। क्या कहा जाता था? आरिज ए मुमालिक। What was the head of the military department in the Sultanate period called? तो फ्रेंड्स सैन्य विभाग के मुखिया को आरिज ए मुमालिक कहा जाता था। याद रखना है, सैन्य विभाग का मुखिया आरिज ए मुमालिक। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगले क्वेश्चन की बात करें तो धर्म विभाग के मुखिया को क्या कहते थे सल्तनत काल में? तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें धर्म विभाग के मुखिया तो उसे कहते थे सदर उस सुदुर। क्या कहते थे? सदर उस सुदुर। What is the head of the department of religion called? तो फ्रेंड्स रिलीजन का जो डिपार्टमेंट है उसके हेड को कहते थे सदर उस सुदुर। ठीक है, याद रखना है, कई बार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं।
सल्तनत काल की प्रशासन व्यवस्था से रिलेटेड क्वेश्चन। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करें, न्याय विभाग के अधिकारी को कहते थे। तो सल्तनत काल में फ्रेंड्स न्याय विभाग के अधिकारी को क्या कहते थे? The officer of the department of justice is called Qazi ul Quzat. क्या कहा जाता था उसे? न्याय विभाग के अधिकारी को कहते थे काजी उल कजात। ठीक है फ्रेंड्स, थोड़े डिफिकल्ट हैं वर्ड्स, लेकिन आप इसे एक से दो बार पढ़ेंगे तो आपको इजीली याद रह जाएंगे। चलिए अगली बात करें, गुप्तचर विभाग के अधिकारी को कहते थे। तो फ्रेंड्स गुप्तचर विभाग के अधिकारी को सल्तनत काल में क्या कहा जाता था? The officer of the intelligence department is called. तो फ्रेंड्स गुप्त, गुप्तचर विभाग के अधिकारी को कहते थे बरिद ए मुमालिक। क्या कहते थे? बरिद ए मुमालिक। याद रखना है, बरिद ए मुमालिक कहा जाता था गुप्तचर विभाग के मुखिया को सल्तनत काल में। अगले क्वेश्चन की बात करें, अगला क्वेश्चन कहता है सल्तनत काल में दान विभाग को क्या कहते थे? तो friends what was the charity department called in Sultanate period. तो दान विभाग, दान क्या होता है फ्रेंड्स? खैरात। ठीक है, तो मुस्लिम जो है क्या कहते थे दान विभाग को? दीवान ए खैरात। क्या कहते थे? दीवान ए खैरात। याद रखना है, दान विभाग को कहा जाता था दीवान ए खैरात। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें, अगला क्वेश्चन है सल्तनत काल में दास विभाग को क्या कहते थे? तो friends what was the slave department called in Sultanate period. तो सल्तनत काल की अगर हम बात करें तो दास विभाग को कहा जाता था दीवान ए बंदगान। क्या कहा जाता था? दीवान ए बंदगान। याद रखना है, दास विभाग कहलाता था दीवान ए बंदगान। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सल्तनत काल में पेंशन विभाग को क्या कहते थे? What was the pension department called in Sultanate period. तो फ्रेंड्स यहाँ पर बात हो रही है पेंशन डिपार्टमेंट की, तो पेंशन विभाग को कहा जाता था दीवान ए इश्तिहाक। क्या कहा जाता था? दीवान ए इश्तिहाक। याद रखना है, पेंशन विभाग कहलाता था दीवान ए इश्तिहाक। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है सल्तनत काल में प्रांतों को क्या कहते थे? तो फ्रेंड्स प्रांतों की बात हो रही है, during the Sultanate period the provinces are called. तो फ्रेंड्स प्रांतों को कहते थे सूबा या इक्ता। क्या कहा जाता था? सूबा या इक्ता कहा जाता था प्रांतों को। याद रखना है, सल्तनत काल में प्रांतों को सूबा या इक्ता कहा जाता था। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है सल्तनत काल में मुखिया को क्या कहते थे? तो फ्रेंड्स मुखिया की बात हो रही है, in the Sultanate period the chief was called. तो फ्रेंड्स मुखिया कहलाते थे नायब, या फिर वली भी कहते थे, या फिर भुक्ति।
तो तीन नामों से जो है मुखिया को जाना जाता था। किन किन तीन नामों से? नायब, वली या भुगती। याद रखना है, सल्तनत काल में मुखिया को नायब, वली या भुगती के नाम से जाना जाता था। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करें, सल्तनत काल में जिलों को क्या कहते थे? तो in the Sultanate period the districts are called. तो सल्तनत काल में जिलों को कहते थे शिकोह। क्या कहते थे जिलों को? शिकोह कहा जाता था। दारा शिकोह भी है, आपने सुना होगा। तो शिकोह क्या था? शिकोह एक डेजिग्नेशन थी किसकी? सल्तनत काल में जिलों को कहते थे शिकोह, मतलब किसी भी जिले के मुखिया थे वो, ठीक है, तो इसलिए उनके आगे शिकोह लगाया जाता था। तो याद रखना है, जिलों के मुखिया को जिलों को कहते थे शिकोह। अब कहते हैं शिकोह के मुखिया यानी कि जिलों के मुखिया को, तो जिला जिलों के मुखिया को क्या कहते थे? शिकदार, ठीक है, जिलों को कहते थे शिको और जो जिलों के मुखिया हैं उन्हें कहा जाता था शिकदार। What is the head of Shikoh called? तो शिको के जो हेड है उसे शिकदार कहा जाता था, याद रखना है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करें, सल्तनत काल में सबसे छोटी इकाई क्या थी? स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ सल्तनत पीरियड, तो उसे कहते थे ग्राम। कई बार गोम्पा भी दिया होता है, तो याद रखना है ग्राम या गोम्पा एक ही बात है। तो सल्तनत काल में सबसे छोटी इकाई क्या थी? ग्राम कहा जाता था। चलिए फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन है, सल्तनत सुल्तान की स्थायी सेना को क्या कहते थे? तो फ्रेंड्स सल्तनत काल में जो सुल्तान की स्थायी सेना हुआ करती थी उसे क्या कहा जाता था? What was the Sultan standing army called? तो उसे कहते थे खास खेल। क्या कहते थे? खास खेल कहा जाता था, याद रखना है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करें, दीवान ए मुस्तकराज कौन शुरू करता है? तो फ्रेंड्स दीवान ए मुस्तकराज कौन सा डिपार्टमेंट था? ये था फाइनेंस डिपार्टमेंट। तो मेनली यहाँ पर पूछा जा रहा है कि फाइनेंस डिपार्टमेंट कौन शुरू करता है। देखो दो क्वेश्चन है इसी क्वेश्चन में छिपे हुए। पहला आपको ये पूछा जाता है कि दीवान ए मुस्तकराज कौन सा विभाग कहा जाता था सल्तनत काल में? तो दीवान ए मुस्तकराज है फाइनेंस डिपार्टमेंट, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन ये है कि दीवान ए मुस्तकराज या फिर फाइनेंस डिपार्टमेंट कौन शुरू करता है? Who started the Diwan e Mustakhraj department? तो it was started by Alauddin Khilji. तो अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा जो है दीवान ए मुस्तकराज कह लीजिए या फिर फाइनेंस डिपार्टमेंट कह लीजिए शुरू किया गया था। चलिए अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो सल्तनत काल में बारूद की सहायता से गोला फेंकने वाली मशीन को कहते थे। In the Sultanate period the machine use to throw Ammunition with the help of gun powder was called. तो फ्रेंड्स बारूद की सहायता से गोला फेंकने वाली मशीन को क्या कहते थे? मंगलीक या फिर अरात। क्या कहा जाता था? मंगलीक या फिर अरात कहा जाता था उस मशीन को जिसमें बारूद की सहायता से गोला फेंका जाता था। ठीक है फ्रेंड्स, चलो अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, सल्तनत काल में इक्ता प्रथा कौन शुरू करता है? तो फ्रेंड्स यहाँ पर बात हो रही है इक्ता प्रथा। तो सल्तनत काल में इक्ता प्रथा कौन शुरू करता है? तो ये मैंने आपको पहले भी बताया था, ये शुरू की गई थी इल्तुतमिश द्वारा। जब हमने इल्तुतमिश वाला टॉपिक किया था तो उस टाइम मैंने आपको बताया था कि इक्ता प्रथा कौन शुरू करता है, तो इल्तुतमिश द्वारा जो है इक्ता प्रथा शुरू की गई थी। Who started the system of iqta in the Sultanate period? It was started by Iltutmish. और फ्रेंड्स इक्ता प्रथा खत्म कौन करता है? तो फ्रेंड्स जो इक्ता प्रथा है it was ended by Alauddin Khilji. तो इक्ता प्रथा खत्म की अलाउद्दीन खिलजी ने। याद रखना है इल्तुतमिश द्वारा जो है इक्ता प्रथा शुरू की गई और ख़त्म किसके द्वारा की गई? अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, इक्ता प्रथा दोबारा कौन शुरू करता है? देखो एक बार तो अलाउद्दीन खिलजी ने इसे ख़त्म कर दिया, लेकिन इसे दोबारा शुरू करता है कौन? फिरोज शाह तुगलक। तो who started the system of iqta again? It was started by Firoz Shah Tughlaq. ठीक है, तो अगर आपसे सिंपली पूछा जाए कि इक्ता प्रथा शुरू किसने की, तो आपका जवाब क्या होगा? इल्तुतमिश। लेकिन अगर आपसे ये पूछा जाए कि इक्ता प्रथा दोबारा कौन शुरू करता है, तो दोबारा अगर वर्ड लिखा हो तो फिरोज शाह तुगलक आपका जवाब होगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। सल्तनत काल में कानून किस पर किस पर आधारित था? तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें सल्तनत काल की, तो जो सल्तनत काल है उसमें कानून किस पर आधारित होता था? तो वो होता था शरीयत, कुरान और हादिस पे। On what was the law based in Sultanate period? तो it was based on Shariat, Quran and Hadith. तो सल्तनत काल में अगर कानून की बात करें तो कानून आधारित था शरीयत पर, कुरान पर और हादिस पर। ठीक है, याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सल्तनत काल में अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह कौन सी थी? What was the international port in the Sultanate period? तो फ्रेंड्स सल्तनत काल में अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह कौन सी हुआ करती? तो वो होती थी देवल। याद रखना है सल्तनत काल में अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह कहाँ थी? तो देवल में थी अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह। ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, सल्तनत काल में हाथी कहाँ से मंगवाते थे?
तो friends, from where did the elephants get imported during the Sultanate period? तो हाथियों को मंगाया जाता था बंगाल से। कहाँ से मंगवाए जाते थे हाथी सल्तनत काल में? बंगाल से मंगाए जाते थे। याद रखना है, हाथियों को सल्तनत काल में बंगाल से इंपोर्ट किया जाता था। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करें। अगला क्वेश्चन है, क्षेत्रफल के आधार पर लगान का निर्धारित करना कहलाता था। तो फ्रेंड्स, पहले क्या होता था, सल्तनत काल की अगर हम बात करें तो क्षेत्रफल कितना एरिया है उसके हिसाब से जो है लगान डिसाइड किया जाता था, ठीक है। तो determination of rent on the basis of area is called. तो फ्रेंड्स, क्षेत्रफल के आधार पर लगान को डिसाइड करना क्या कहलाता था? मसाहत। क्या कहलाता था? मसाहत। याद रखना है, क्षेत्रफल के आधार पर जो है लगान को निर्धारित करना मसाहत कहलाता था, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, जो आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन भी होने वाला है। मसाहत की शुरुआत कौन करता है? हु स्टार्ट्स द मसाहत? तो फ्रेंड्स, मसाहत शुरू की थी अलाउद्दीन खिलजी द्वारा। किसके द्वारा? अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा जो है मसाहत की शुरुआत की गई थी। और मसाहत क्या है? क्षेत्रफल के आधार पर लगान को निर्धारित करना ही मसाहत कहलाता है। तो फ्रेंड्स, इसी के साथ सल्तनत काल के प्रशासन व्यवस्था से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते थे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, सभी को हमने कवर कर लिया है। होपफुली फ्रेंड्स आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। इसी के साथ ही आप मेरे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक मेंशन किया है। इसके साथ ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने हर एक सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट का भी लिंक मेंशन किया है। अगर आपने अभी तक मेरी वीडियोस नहीं देखी है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक की हेल्प से वीडियोस देख सकते हैं। तो please friends, I need your support, क्योंकि आपका सपोर्ट ही मुझे मोटिवेट करता है नई नई वीडियोस बनाने के लिए। Thank you friends, thank you for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम विजयनगर साम्राज्य की बात करेंगे। तब तक के लिए take care, keep revising, keep shining and all the best for your future exams. Thank you friends.